असलाम आलेकुम आजीज तलबा मैं आपका अपना दोस्त अब्दुर्जाक सर आज हम पढ़ेंगे पैमाईश अब पैमाईश किसको कहते हैं और किस तरह से पैमाईश की जाती है और इसकी है काई क्या है यह सारी बाते हम वीडियो में देखेंगे तबसे पहले आप याद र आज हम इसी के बार में पढ़ेंगे कि मिटर और से किस तरह से नापा जाता है पैमाईश होती क्या है पैमाईश की किस तरह से जाती है हम देखेंगे अब आसान मैं आपको एक्जामपल दिखाता हूँ आप सिर्फ इसको बगोर देखिए अब मैं इस तक्तिस या को जो है इस बोर्ड को ब्लैक बोर्ड को मैं यहां से यहां तक नापूँगा मेरे पास कोई पट्टी नहीं है या फिर कोई चीज नहीं है नापने का आला नह है लेकिन मैं इसको नापूँगा मैं नापूँगा इसको बालिष्ट के जरीए बालिष्ट की मदद से हैंने हमारे जो एक बालिष्ट होती है उसकी मदद से मैं आपूँगा अब कितने बालिष्ट होती है इसका हम अंदादा लगाएंगे देखिए यह है एक उसके बाद है दो उसके बाद है तीन और उसके बाद है चार याने चार बालिष्ट है मेरे जो है चार बालिष्ट है अब इसी को आप हम एक छोटे बच्चे को मेरी बेटी को मैं नापने लगाऊंगा कि वो कितने बालिष्ट होता है वो बराबर बालिष्ट नापेगी मुनस्दा इतरो खुलो पूरा इसाद खुलो यहां से कितना हुआ है एक दो दो तीन चार आसे आप खुलो चार पांच छे छे अब आपने देखा कि जब इसी जो बोर्ड है हमारा इस बोर्ड को मैंने नापा तो मेरे चार बालिष्टा है लेकिन इसको मुनस्दा यह चोटी बेटी लड़की जो है मेरी उसने नापा तो छे बालिष्टा आया इसमें फर्क क्यूं हुआ ऐसे फर्क क्यूं हुआ क्या वज़े इसकी आप इसका जवाब दे सकते हैं जी हाँ इसकी वज़े ये है कि मेरा हाथ मेरी बालिष्ट बड़ी है और मुनज़ा की बालिष्ट जो है मेरे मुकाबले मेरे हाथ के मुकाबले में छोटी है इसके लिए उसके बारिष्ट क्या हुए ज्यादा हुए और मेले बारिष्ट क्या हुआ कम हुआ अब बारिष्ट के मदद से सारी चीजे तो हम नाप नहीं सकते हैं क्योंकि कम ज्यादा हो जाएगा अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको मैं आप हमारी जो हमारे पास जो हमारे कम पास बॉक्स में जो पट्टी होती है उसकी मदद से मैं इसको बोर्ड को नापूँगा अब देखता हूँ कि कितने होते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, और आदा, अब पांच पकड़के चलो, पांच पट्टी, कितने ही, पांच फी, थोड़ा सा बाकी बचाया हमारा, अब हम इसको मुनज़ा को ना अपने लगाएंगे, कि वो कितने पट्टियां होती, मुनज़ा, एक, उसके बराबर लगाने का उसके निशान, इनिशान पर लगाने का बराबर, दो, तीन, चार, और ये, पांच, उतना ही बाकी बचा, यहने मुनज़ा के नापने के बाद भी कितने पट्टियां हुई, पांच ही पट्टियां हुई, हमने देखा आपके मैंने जब नापा जब भी पट्टियां बराबर पांच हुई और थोड़ी जगा बची और मुनज़ा ने भी जब इसी को उसी पट्टि के मदद से नापा, तो उसकी भी पांच ही पट्टियां हुई और थोड़ी से जगा बची, याने दोनों का नापना बराबर हुआ, क्यों हुआ, क्यों हुआ, क्योंकि दोनों ने एक ही पट्टी लेकर हमने क्या कि उसको नापाए, उसके पैमाईश की है, इसलिए दोनों की पट्टियां से ए हैं जो हमारा टेप पट्टी है उसंते जो नापते हैं उसकी प्यमाईश बराबर होती है। इसके लिए असे अपके बपास बाक्स में छोटी सी पट्टी है। एसी पट्टी है। अब यहां पर भी इस कर देखेंगे तो आपको सारी चीज़े समझ में आ जाएंगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ऐसे पंदरा तक लिखा हुआ होगा एक तरफ दस की तरफ दस लिखा हुआ है और एक तरफ उपर जो है पंदरा लिखा हुआ है वह सेंटीमिटर है कि जिसको बारी लिखा हुआ होता है उसमें cm cm का मतलब क्या होता है सेंटीमिटर सेंटीमिटर वहां पर लिखा हुआ है अब यहां पर आपको मैं बात बताता हूं कि इसके अंदर भी छोटी छोटी पांट पांच लगी रहे होती है एक दो तीन चार और पांच और एक दो तीन चार पांच यहां पांच है यहां पांच यह दसवा है याने यह चोःऊ चोठा है इस तäch छोटी एक आई है सेंटीयमिटर सी प्री चोटी मिली मिटर अब इसको अम अब येपड़ना है स्ँमझ यह एक सेंटीयमिटर 2 cm 3 cm 4 cm 5 cm 6 cm 7 cm 8, 9, 10, 11, 12 15 cm तक हमारे पास चोटी पट्टी है यह 15 cm की पट्टी है आप क्या करना है आपको यह चीजों को नापना है आपके जो दर्सी किताब होगी या फिर आपके जो कॉपी होगी इसको आपको नापना है और आपको तिसरी की सुवम की जो दर्सी किताब है जो सफा नंबर 28 पर आपको एक जदोल दिया गया है उसको भरना है कैसे भरना है मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले पेंसिल की लंबाई पेंसिल लेना है आपको आपके पास किसी की पास pencil बड़ी होंगी किसके पास छोटी होंगी किसके पास अब यहां पर मैं यह मेरे marker की लंबाई नापता हूं यहां नापता हूं यह चीज इसको आप ध्याने मतरको इसको मैंने बढ़ा की लिखा हूं यहां पर देखो मैं अगर नापता हूं सेंटीमेटर के जरी से तो कितना है यह तेरा सेंटीमेटर है मेरी जो मारकर पेन है वो कितना है कि मेरे पास मारकर जो है अब मेरा पेन देखता हूं मेरा तो पेन कितने सेंटीमेटर देखिए 14 cm का पेन है मेरा कितना है 14 cm का पेन है जो मेरे पास बॉल पेन है यह आपको इसके अंदर नापना है क्या क्या नापना है आप ज़दोल में देखिएगा पेंसिल की लंबाई नापना है आपको बयास की लंबाई नापना है उसके साथ साथ दो इमारतों में फासला कितना है य म्हांत्रों उसके बाद आपको लिखना है उसके बाद हैं जदोल में की आपने नापा उसका लॉह कितनी लमबाई है उसके बाद देखिए अपने दोस्तों को नापने के लिए कहो के दोन Почему कव कि दोनों का मौाजना करो आप इसक CAW udah आप दोनों का बराबर आता है कि उसके बाद और आपको बताय गया कि स्कुल कीष्भाश्यक्त लाइन की लंबाई आख बराम्दे लाइन की ये मेश की जमीन की उचाय्य आपको क्या करना गवार की फिली की लंबाई, मिर्ची की पौदी की लंबाई, जवार की तनी की लंबाई, लनके दो दरखतों में फासला है, यह सारी चीजी आपको नापना है, यह चीजी अगर आपके पास नहीं है, तो आपके घर में और आपके आसपास जो चीजी होंगी आप उसको नाप पन्दरा आया तो मैं निशान लगाऊंगा पंदरा का और उसके यहां से आगे मैं बताऊंगा कितना आता है देखिए 10 आया है यानि इसकी जो कौपी की मेरी लंबाई है वो कितनी है 15 और 10 25 सेंटीमेटर कितनी है 25 सेंटीमेटर है अब इसकी चवडाई नापता हमें चवडाई कितनी है देखिए 15 सेंटीमेटर कितनी है 15 सेंटीमेटर आपको नापना है मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आया होंगा तो प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक किजिए और आपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए